Dipika Kakkar के यहाँ नन्हे मेहमान की आमद। भारतीय मारूफ अदाकारा, यूट्यूबर और अदाकार shoaibibrahim की अहलिया dipika kakkar के घर काबिल अज वक्त बच्चे की पैदाइश होने पर शोएब ने दुआओं की दरख्वास्त कर दी। भारतीय टीवी ड्रामा ससुराल सिमर का से शोहरत पाने वाली अदाकारा dipika kakkar ने 22 फरवरी 2018 को ड्रामे के साथ ही अदाकार shoaibibrahim से शादी की थी, जिसके बाद ये खबर भी सामने आई थी कि अदाकारा ने इस्लाम कबूल कर लिया है, जिसका एतराफ उन्होंने 2022 में दिए गए अपने एक इंटरव्यू में किया था। दीपिका ने 2020 में दीपिका की दुनिया के नाम से अपना यूट्यूब चैनल बनाया, जिस पर वो अपने रोजमर्रा जिंदगी के हवाले से दिखाती हैं। अदाकारा और इनके खाविंद shoaibibrahim ने रवां साल 22 जनवरी 2023 को अपने जल्द वालदैन बनने की खुशी के मुतालिक बताते हुए अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक पोस्ट शेयर की थी, जिसमें दोनों के अक़ब से इनके सर पर पहनी हुई कैप दिख रही थी और मज़कूरा कैप पर मॉम टू बी और डैड टू बी लिखा हुआ था। dipika kakkar अपनी इस खुशखबरी के हवाले से गुज़श्ता कई महीनों से अपने यूट्यूब चैनल पर तमाम बातें शेयर कर रही हैं और अब इनके यहाँ बेटे की पैदाइश के हवाले से shoaibibrahim ने एक इंस्टाग्राम स्टोरी जारी करके मदाहों से दुआ की दरख्वास्त की है। shoaibibrahim ने अपनी स्टोरी में लिखा कि अल्हम्दुलिल्लाह आज 21 जून 2023 की सुबह हमारे यहाँ बेटे की पैदाइश हुई है। इन्होंने मजीद लिखा कि बेटे की पैदाइश कबल अज वक्त हुई है, ताहम फिक्रमंद होने की कोई बात नहीं है, अपनी दुआओं में हमें याद रखिए। shoaibibrahim की इस स्टोरी को दीपिका ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर रीशेयर किया और साथ में आसमानी दिल और दुआ मांगते हुए हाथों के इमोजी बनाए। वाज़ेह रहे कि dipika kakkar से कबल इनकी नंद सबा इब्राहिम अपना यूट्यूब चैनल सबा का जहां चला रही थी और इन्होंने ही अदाकारा को भी यूट्यूबर बनने पर आमादा किया।